हॉबी और हमारा काम जब एक होता है तो फिर वो आसमान की बुलंदियों को छूता है। सनराइज कैंडल ये प्रोजेक्ट सिर्फ भारत का ही नहीं, अब वर्ल्ड का एक यूनिक प्रोजेक्ट बन चुका है, जहां इतनी बड़ी संख्या में हमारे दृष्टिबाधित मित्र काम करते हैं। लेकिन मैं और मेरी संपूर्ण टीम जो आपका क्वेश्चन है उसका जवाब देते हुए मैं ये जरूर शुरुआत में कहना चाहूंगा अतुल जी कि हम ईश्वर खुदा का बहुत धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने दो के बदले ये दस दस आंखें बख्श दी। ठीक है ना, नहीं दिखता नहीं दिखता, लेकिन आज हमारी बनाई हुई कैंडल्स करीब 67 कंट्रीज में उजाला फैला रही है बहुत। तो ये जो टच सेंसेशन है उससे ये काम काफी आसान हो जाता है। शायद हम ब्रेल को अब कहीं तो भी थोड़ा पीछे छोड़ने लग गए, लेकिन कलर रिकॉग्नाइज करना अलग-अलग कैंडल्स के लिए तो ब्रेल का उपयोग होता है, फ्रेग्रेंस रिकॉग्नाइज करने के लिए हम उसका उपयोग करते हैं। और ये टच सेंसेशन से पूरा, क्योंकि हम इसमें कोई मशीनरी यूज नहीं करते हैं, हमारा मकसद है ज्यादा से ज्यादा हाथों को एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना। तो छोटे-छोटे रबर सिलिकॉन के डाइज हैं या कास्टिंग के डाइज हैं जो हम खुद मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, उसी के माध्यम से ये पूरे प्रोडक्ट डिजाइन किए जाते हैं। कुछ डिजाइन इंस्टीट्यूट है जो पूना, अहमदाबाद, वो हमें एज ए केस स्टडी लेते हैं। तो कुछ अटपटी डिजाइन हो या एक ताजमहल बनाना है या कुतुब मीनार बनाना, तो उसके लिए हम बिल्कुल डाई के लिए उनकी मदद लेते हैं। लेकिन हर एक डिजाइन बनाने के पहले हम उसको क्ले में पहले डिजाइन करते हैं। मिट्टी में हर प्रोडक्ट को जो भी डिजाइन नहीं बनाना है पहले मिट्टी में बनाई जाती है। वो मिट्टी सूखने के बाद में उसके ऊपर रबर सिलिकॉन की परतें लगाई जाती है, उसको और कड़क करने के लिए पीओपी की परतें लगाई जाती हैं और उसको कट करके तीन चार पार्ट में अलग करके और फिर उसको वापस मिट्टी से अलग करके उसको रीअसेंबल करके और उसको लुब्रिकेट करके और फिर मोम पोर किया जाता है। कलर और फ्रेग्रेंस के लिए मैंने जैसे कहा कि हम इसमें ब्रेल का उपयोग करते हैं। और सबसे जो मैं समझता हूं कि घूम फिर कर जो बात आती है एम्प्लॉयमेंट की या किसी सामने वाले नए दृष्टिबाधित या दिव्यांग मित्र में इच्छा शक्ति की, तो सनराइज कैंडल को डिजाइन ही इस तरह से किया हुआ है कि इसमें कोई मालिक नौकर नहीं है। वेरी फर्स्ट डे से एंड ऑफ the day जो भी नया बेनिफिशरीज जुड़ता है उस दिन का पूरा पैसा उसको उसी दिन शाम को दे दिया जाता है। वो भले रास्ते में कहीं भीख मांगता हो या कहीं पे एक आइडियल घर में बैठा था टूटे हुए फर्नीचर की तरह, लेकिन जब पैसा हाथ में आता है तो ऑटोमेटिकली उसमें अंदर से एक आत्मविश्वास जागृत होता है और वो फंड ही है जो उसको सबसे ज्यादा मोटिवेट करता है। जो भी मैन्युफैक्चरिंग का काम है पूरा डिडक्ट नंग पे डाला हुआ है, जितना आप बनाए उतना आपका। और पूरा मार्केट करीब साढ़े चार हजार हम रिटेल काउंटर चलाते हैं शिरडी से तिरुपति तक, जहां भी भीड़ है, फुटफॉल है, टूरिज्म है, वहां हमारे रिटेल काउंटर है। वो पूरा हमने डिडक्शन पे डाला हुआ है। कस्टमर और सनराइज के बीच में शायद कोई एक मिडलमैन है तो एक हमारा दिव्यांग मित्र है। इस वजह से शायद सनराइज कैंडल आज वर्ल्ड का एक यूनिक प्रोजेक्ट बन चुका है। अतुल जी।